हेलो बेटा, TNI के मंच पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो प्यारे बच्चों, आज का जो ये सेशन रखा गया है PGT KVS Hindi test series 3, इससे पहले हम टेस्ट सीरीज 2 कर चुके हैं। तो बेटे ये गलत फहमी में ना रहें कि KVS TGT या फिर PGT में साहित्य नहीं आएगा, इस गलत फहमी में मत रहना। अभी जो रिसेंटली PRT music या वाइस प्रिंसिपल प्रिंसिपल के जो पेपर हुए हैं उसमें काफ़ी डेफ्ट आया हुआ था, तो डेफिनेट चांसेस आने के। यहाँ पर जो प्रश्न है NCERT के जो सिलेबस है पूरे को कवर किया गया है, व्याकरण को भी, साहित्य को भी और प्यारे बच्चों शिक्षण को भी। तो बढ़ते हैं ज़्यादा समय ना खराब करते हुए आज की सेशन के पहले प्रश्न की ओर भाई जी। KVS PGT Hindi test series 3 भाई, पहला क्वेश्चन आपके सामने बेटे लीजिएगा। इनमें से हिंदी साहित्य के पहले इतिहास ग्रंथ के लेखक कौन है? A Garcia da Tarsi, B Shiv Singh Sengar, C है मिश्र बंधु, डी है जो सर जॉर्ज ग्रियर्सन। तो प्यारे बच्चों, हिंदी साहित्य का जो पहला इतिहास लिखा था गार्सा दा तारसी ने लिखा था, ए बिल्कुल ठीक है भाई। बढ़ते हैं आगे। बड़ी कठिन है डगर पनघट की, पंक्ति है विद्यापति की, मुल्ला दाऊद की, अमीर खुसरो की, अब्दुल रहमान की। प्यारे बच्चों, ये अमीर खुसरो जी की पंक्ति है, बड़ी कठिन कठिन डगर है पनघट की, पूछा जाएगा पेपर में। फटाफट बढ़ते हैं आगे। विद्यापति किस मत के अनुयायी थे? विद्यापति किस मत के अनुयायी थे? ए है निर्गुण, बी है वैष्णव, सी है राम, डी है शैव। तो विद्यापति भाई शिव के भक्त थे, तो शैव मत के अनुयायी थे भाई। और बांग्ला का सहज या संप्रदाय है वो वैष्णव मानता है। विद्यापति प्यारे बच्चों डी शैव मत के अनुयायी थे। संदेश रासक किस प्रकार का काव्य है? खंड काव्य, मुक्तक काव्य, चंपू काव्य या धर्म काव्य? बेटे जो आपका <coughs> संदेश रासक है वो मुक्तक काव्य है भाई जी। बढ़ते हैं आगे। अब्दुल रहमान का है। आदिकाल में खड़ी बोली का प्रयोग किस कवि ने किया? A Pushpadant, B Khusro, C Sarhappa, D Chandwardai. तो बेटे आदिकाल में खड़ी बोली का प्रयोग अमीर खुसरो ने किया था, बी। बढ़ते हैं आगे। भक्ति काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग किसने कहा? A Ramchandra Shukla, B Ramkumar Verma, C है श्याम सुंदर दास, डी है राहुल सांकृत्यायन। तो बेटे श्याम सुंदर दास ने कहा था जी। बढ़ते हैं आगे। रामानुजाचार्य के गुरु कौन थे? राघवानंद, रामानंद, कांचीपूर्ण, वल्लभाचार्य। रामानंद जी के गुरु बेटे कांचीपूर्ण थे। प्यारे बच्चों बढ़ते हैं आगे।
आलवर का शाब्दिक अर्थ क्या है? ए रूढ़िवादी, बी मूर्ति पूजा, सी शूद्र और डी मगन होना। बेटे आलवर का जो शाब्दिक अर्थ है वो है मगन होना, डी भाई। बढ़ते हैं आगे। आलवर जो बेटे दक्षिण में वैष्णव की भक्ति करते थे, तमिल नाम है वैष्णव का। भक्ति विवेक में कित भक्ति विवेक किसकी रचना है भाई? ये में मिसप्रिंट है। भक्ति विवेक किसकी रचना? A Surdas, B Sundardas, C Dadu Dayal, D Maluka Das. तो बेटे बात करते हैं भक्ति विवेक की, तो बेटा ये मलूका दास की रचना है। बढ़ते हैं आगे। निर्गुण भक्ति का आदि स्रोत क्या है? मुंडकोपनिषद, प्रश्नोपनिषद, कठोपनिषद, सवेता सवेत उपनिषद। तो बेटा निर्गुण भक्ति का जो आदि है सबसे पहले जो स्रोत मिलता है सवेता सवेत उपनिषद में मिलता है निर्गुण भक्ति का सबसे पहले वर्णन व्याख्यान। सूरदास को पुष्टि मार्ग का जहाज किसने कहा? गोकुलनाथ ने, रामचंद्र शुक्ल ने, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने या फिर विठलनाथ ने? तो बेटा विठलनाथ ने कहा था सूरदास की मृत्यु पर कि पुष्टि मार्ग को जहाज जात है, जिसको कुछ लेने हो सो ले। तो बेटा विठलनाथ जो वल्लभाचार्य के पुत्र थे और वल्लभाचार्य का शिष्य था सूरदास, जो अष्टसाफ के कवियों में सर्वोच्च स्थान है भाई सूरदास जी का। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिओध के किस ग्रंथ में भ्रमर गीत परंपरा का निर्वाह हुआ? बेटा द्विवेदी युग का कवि है जी। रसकलश, प्रिय प्रवास, वेदी ही वनवास, पारिजात। तो बेटे अयोध्या सिंह उपाध्याय का जो ग्रंथ है उसमें किस में कहते हैं भ्रमर गीत परंपरा का निर्वाह हुआ? तो प्यारे बच्चों प्रिय प्रवास, प्रिय प्रवास जो राधा कृष्ण के ऊपर लिखा गया, बी ऑप्शन ठीक है बेटा, उसमें हुआ था बेटा भ्रमर गीत परंपरा का। वैसे भ्रमर गीत की शुरुआत हिंदी में सूरदास जी ने की थी बेटे, हाँ जी, अपनी रचना सूरसागर में भी। अगला क्वेश्चन है, गोरख जगायो जोग भक्ति बगायो भोग किसकी पंक्ति है? A Tulsidas, B Gorakhnath, C Dadu Dayal, D Kabir. तो प्यारे बच्चों ये जो पंक्ति है ये तुलसीदास की है, काफी प्रसिद्ध पंक्ति है। और तुलसीदास बेटे टेंथ क्लास में भी है और इलेवेंथ क्लास में भी है। तो ये ना समझें कि भी बस तुलसीदास का जो टेंथ में राम लक्ष्मण परशुराम संवाद वहां से आएगा या फिर इलेवेंथ ट्वेल्थ में वहां से, इतना नहीं। तुलसीदास के बारे में बिल्कुल डेप्थ पूछता है, पूछेगा आपके जो डिपार्टमेंटल हुए हैं उनसे आवास करिएगा। छहत्तर साल के गुरु कौन थे? ए अक्षर अन्यन, बी निपट निरंजन, सी रजब, डी है भाई सदना। तो बेटे छहत्तर साल के गुरु हैं अक्षर अन्यन। बढ़ते हैं आगे।
सूफी संतों में प्रसिद्ध महिला साधिका थी राबिया, सहजोबाई, मीराबाई, इनमें से कोई। बेटा सहजोबाई निर्गुण संत थी, मीराबाई कृष्ण भक्त कवयित्री और राबिया सूफी संतों में प्रसिद्ध थी। ए राबिया। जयपुर नरेश प्रताप शाही, प्रताप शाही के दरबार में रहने का श्रेय किसको प्राप्त है? A Bihari, B Padmakar, C Senapati, D Matiram. तो बेटा जयपुर नरेश प्रताप शाही है, देखिएगा जय सिंह नहीं है, इस चीज का ध्यान रखना है, कभी गलती कर बैठो। बी पद्माकर को था बेटा ये, वही फिर गड़बड़ हो रही है, बीच में हो गई थी। हाँ, अगर यहां आता बेटे जय सिंह तो हो जाता बेटा आपको बिहारी। रामचंद्राभरण नामक अलंकार ग्रंथ के रचनाकार कौन है? रामचंद्राभरण गवाल कवि, गोप कवि, सेनापति या द्विजदेव? प्यारे बच्चों रामचंद्राभरण गोप कवि की रचना है। बी भाई। व्यंग्यार्थ कौमुदी के रचनाकार का नाम बताएं। गिरिधर दास, प्रताप शाही, रघुनाथ और दुलभी। व्यंग्यार्थ, व्यंग्यार्थ कौमुदी के रचनाकार कौन है? प्यारे बच्चों प्रताप शाही हैं वे इसके रचनाकार। बढ़ते हैं आगे। तंत्री नाद कवित सरस राग रति रंग, यह पंक्ति किस कवि की है? ए केशवदास, बी मतीराम, सी है बी बिहारी, डी पर है भूषण। तो प्यारे बच्चों बिहारी की पंक्ति है ये, तंत्री नाद कवित सरस राग रति रंग, श्रृंगार रस की पंक्ति भाई। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने आधुनिक काल को क्या नाम दिया? वर्तमान काल, गद्य काल, स्वतंत्रोत्तर काल, पुनर्जागरण काल। तो बेटा आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने आधुनिक काल को प्यारे बच्चों गद्य काल की संज्ञा दी। बढ़ते हैं आगे। निम्न में से कौन सम्मिलित नहीं है? भारतेंदु युग अठारह सौ सत्तावन उन्नीस सौ, द्विवेदी युग उन्नीस सौ से उन्नीस सौ बीस, छायावाद युग उन्नीस सौ बीस से उन्नीस सौ छत्तीस, प्रगतिवाद उन्नीस सौ पैंतीस से उन्नीस सौ पचास। ये गलत है भाई। डी प्रगतिवाद की जो समय सीमा है सबसे छोटी समय सीमा उन्नीस सौ छत्तीस से उन्नीस सौ तैंतालीस। निम्न में से कौन सम्मिलित नहीं है? प्रगतिवाद उन्नीस सौ छत्तीस तैंतालीस, प्रयोगवाद उन्नीस सौ तैंतालीस तिरपन, नई कविता तिरपन के उपरांत तार सप्तक का प्रकाशन। तो बेटा तार सप्तक का प्रकाशन आ जाए तो पहला तार सप्तक का प्रकाशन उन्नीस सौ तैंतालीस में हुआ था, तो बेटे यहाँ पर आपका डी हो जाएगा। तार सप्तक खाली आता है तो बेटा वो पहले तार सप्तक के लिए प्रयोग किया जाता है। तेईसवां प्रश्न भाई, तार सप्तक का प्रकाशन कब हुआ? वही क्वेश्चन है, ध्यान से जी।
1943, 1951, 1953, 1970। तो बेटा तार सप्तक का प्रकाशन 1943 में हुआ था। बढ़िया आगे, तीसरा तार सप्तक का प्रकाशन कब हुआ? 1940, 1951, 1959, 1970। बेटा पहला 43 में प्यारे बच्चों, दूसरा इक्यावन में, तीसरा उनसठ में और चौथा उन्यासी में। तो बेटा इसने पूछा है तीसरा, तो बेटा हो जाएगा आपका उनसठ सी, ठीक है। मुकुटधर पांडे की रचना है कानन कुसुम, कश्मीर सुषमा, इंडोला, करुणा कादम्बिनी। प्यारे बच्चों मुकुटधर पांडे की रचना है कानन कुसुम भाई। आगे बढ़ते हैं, ए ऑप्शन है छायावाद को प्रकृति के बीच जीवन का उदित है। छायावाद को प्रकृति के बीच जीवन का उदित मानते हैं नगेंद्र, महादेव वर्मा, नंद दुलारे वाजपेयी या फिर वही नामवर सिंह। तो बेटे नामवर सिंह अच्छे आलोचक है छायावाद के, तो छायावाद को प्रकृति के बीच उदित मानते हैं, डी भाई। बढ़ते हैं बेटे आगे। साहित्य शार्दुल किसे कहा जाता है? सुमित्रा नंदन पंत, जयशंकर प्रसाद, महादेव वर्मा या सूर्यकांत त्रिपाठी। बेटे साहित्य शार्दुल, साहित्य का शार्दुल का मतलब होता शेर, साहित्य शेर सूर्यकांत त्रिपाठी निराला को कहा जाता है, डी। ध्यान से बेटे इनकी रचनाएं छठी से दसवीं तक भी हैं और ग्यारहवीं बारहवीं में भी हैं, ध्यान से करना, पूछा जाता है, क्वेश्चंस अच्छे हैं, अपनी तरफ से अच्छी कोशिश है भाई। हम लोग पटकथा के लेखक का नाम कौन है? हम लोग नाम की जो पटकथा है वो किसने लिखी है? ममता कालिया, संजीव मिश्र, मनु भंडारी या श्याम मनोहर जोशी। तो बेटे श्याम मनोहर जोशी प्यारे बच्चों इसके रचनाकार हैं हम लोग भाई। हम श्याम की भक्ति करते हैं, ऐसे याद रखना। सिल्वर वेडिंग शीर्षक लंबी कहानी किस शैली की है अभी? शैली बतानी है, प्रतीकात्मकता, व्यंग्यात्मक परख है या बेटे विवरणात्मक है या फिर है निबंधात्मक परख। तो बेटा सिल्वर वेडिंग है विवरणात्मक, विवरण कराया गया अभी जी सी। बढ़ते हैं आगे। कवि हरिवंश राय बच्चन को उनकी किस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? मधुशाला, मधुबाला, निशा निमंत्रण या दो चट्टाने। प्यारे बच्चों डी दो चट्टानों पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। बेटे हरिवंश राय बच्चन की कविताएं आपकी एनसीईआरटी में हैं, याद रख लेना, पूछा जाएगा तो साहित्य अकादमी पुरस्कार हरिवंश राय बच्चन को दो चट्टानों पर मिला भाई। बढ़ते हैं आगे। आत्म परिचय कविता में कवि ने स्वयं को क्या बताया? एक गीतकार, दुनिया का दीवाना, एक कवि, एक साहित्यकार। तो प्यारे बच्चों दुनिया का दीवाना बताया है कवि ने आत्म परिचय कविता में भी। बढ़ते हैं आगे।
1912 में अंबेडकर ने किस विषय में डिग्री हासिल की? ए अंग्रेजी गणित, बी अंबेडकर की जीवनी से बेटा ये अंग्रेजी गणित, बी विज्ञान भूगोल, सी राजनीतिक विज्ञान अर्थशास्त्र, डी है दर्शन शास्त्र और इतिहास। तो बेटे बताना है आपको 1912 में, तो बेटे राजनीति विज्ञान और अर्थशास्त्र में अंबेडकर जी ने डिग्री ग्रहण की थी। वे बढ़ते हैं आगे। हजारी प्रसाद द्वारा अपने देश का एक बूढ़ा, अपने देश का एक बूढ़ा की संज्ञा किसे दी गई? गांधी को, शीर्ष के फूल को, कुटज को या दादा भाई नारोजी को? बेटे शीर्ष का फूल इनके निबंध है, उसको हजारी प्रसाद जी ने अपने देश का एक बूढ़ा कहा है भाई। प्यारे बच्चों बढ़ते हैं आगे। रजिया सज्जाद जहीर का उपन्यास कौन सा है? समझदार की मौत, अल्लाह मेघ दे, सुदर्शन यात्रा, बेईमानी। प्यारे बच्चों अल्लाह मेघ दे रजिया सज्जाद जहीर का उपन्यास है। बढ़ते हैं आगे। चार्ली चैपलिन की प्रिय छवि है टेम्परेम, मेट्रोपोलिस, ईसा मसीह, इनमें से कोई नहीं भी। चार्ली चैपलिन प्यारे बच्चों टेम्पर की है भी भूमिका, एक मनोरंजन अभिनेता, मनोरंजन करता था बहुत ज्यादा। अपने साहित्य रचना के पूर्वार्ध में प्रेमचंद किस नाम से साहित्य करते थे? अब प्रेमचंद जी भी पूर्वार्ध में किस नाम से, अर्थात प्रेमचंद उर्दू में किस नाम से लिखते थे? क्वेश्चन ये है बेटे, देख लेते हैं। इसके चार ऑप्शन हैं, प्रेम, प्रेम राय, नवाब राय, नवाब साहब। तो बेटे प्रेमचंद पहले उर्दू में नवाब राय नाम से लिखते थे। सी फोर करेक्ट। दुनिया सोती थी पर दुनिया की जीभ जागती थी, यह कथन किस ओर संकेत करता है? लोक व्यवहार में निंदा हुई, लोक व्यवहार में प्रसन्नता हुई, लोग दिन में चर्चा करते थे, इनमें से कोई नहीं। प्यारे बच्चों लोक व्यवहार में निंदा अर्थात समाज में जो खून है उसमें ही निंदा बसी हुई है भाई, बुराई। ए बिल्कुल ठीक है। मीरा का काव्य है प्रबंध काव्य, महाकाव्य, मुक्तक काव्य, अखंड काव्य। बेटा मीरा बिल्कुल भाई मुक्तक काव्य कवयित्री हैं, मुक्त काव्य लिखा है कृष्ण के ऊपर, प्रबंध काव्य नहीं लिखा है जी। कबीर ने ज्ञान का प्रतिरूप किसे माना? देखिएगा जी इलेवेंथ में है कबीर का भी, तो कबीर ने ज्ञान का प्रतीक दुलीचा को माना, संसार को, कुत्ते को या हाथी को। तो बेटे कबीर ने ज्ञान का जो प्रतीक है प्यारे बच्चों वो हाथी को मान्या है भी, है ना। तो आगे बढ़ते हैं। ज्ञान रूपी हस्ती पर चढ़ के और सहज रूपी दुलीचा डालिए।
सैयद हैदर रज्जा की रचना आत्मा का ताप किस विधा की है? जीवनी है, आतक, आत्मकथा है, संस्मरण है या फिर रेखा चित्र है? बेटा सैयद हैदर अली रज्जा की आत्मकथा का ताप, उसकी आत्मकथा ही है आत्मा का ताप भाई। आगे बढ़िए, भारत माता नामक रचना के लेखक कौन है? महात्मा गांधी, बालकृष्ण भट्ट, जवाहरलाल नेहरू या फिर राजा राम मोहन राय? जवाहरलाल नेहरू हैं भाई इसके रचनाकार। आगे बढ़ते हैं, किस कहानी पर शेक्सपियर के नाटक टेम्पेस्ट की छाप सिद्ध हो चुकी है? इंदुमती, दुलाई वाली, उसने कहा था, रानी केतकी की कहानी। तो प्यारे बच्चों जी, इंदुमती पर ये आपका शेक्सपियर का नाटक है टेम्पेस्ट, उसकी छाप सिद्ध हो चुकी है। बढ़िया आगे, डॉक्टर लक्ष्मी नारायण लाल ने शिल्प विधि की दृष्टि से हिंदी की प्रथम मौलिक कहानी किसे माना? ए, ए है इंदुमती को, बी है रानी केतकी कहानी, सी है सुदर्शन की हार की जीत, डी है ग्यारह वर्ष का समय। तो प्यारे बच्चों ग्यारह वर्ष के समय को जी लक्ष्मी नारायण लाल ने पहली कहानी मान्या भाई। निम्न में से किस उपन्यास में मुंबई के पास के मछुआरों के जीवन का चित्रण है? दिव्या, शतरंज के मोहरे, मृगमयी, सागर लहरें और मनुष्य। प्यारे बच्चों सागर लहरें और मनुष्य सीधा है मुंबई के मछुआरे, डी ठीक है बेटा इसका। आगे बढ़ते हैं, मुक्तिबोध उपन्यास पर साहित्य पुरस्कार किसे मिला? जैनेन्द्र को, मुक्तिबोध को, अज्ञेय को या रामविलास शर्मा को? बेटा जैनेन्द्र ने लिखा है मुक्तिबोध उपन्यास, तो उसी को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है, ध्यान रखना इसका। भारतेंदु के किस नाटक में स्वच्छंदतावादी तत्वों को उपन्यास कहा गया है? सती पर सती प्रताप, नील देवी, धनंजय विजय, कपूर मंजरी। तो प्यारे बच्चों बी नील देवी में स्वच्छंदतावादी तत्व मिलते हैं, बी फॉर बेस्ट भाई। चलिए आगे, रणधीर प्रेम मोहिनी नाटक के रचनाकार हैं डॉक्टर राधिका रमन सिंह, श्रीनिवास दास। अगले ऑप्शन पर हैं बेटे आपके प्रताप नारायण मिश्र और डी है मेरे प्यारे बच्चों महाराज विश्वनाथ। तो इसका जो उत्तर ठीक है वो है बेटा आपका जी श्रीनिवास दास, बी ऑप्शन पर था बेटे। भारतेंदु युग का सर्वश्रेष्ठ निबंधकार है बालकृष्ण भट्ट, भारतेंदु हरिश्चंद्र, बद्री नारायण चौधरी, प्रेमघन या प्रताप नारायण मिश्र बेटे। तो बालकृष्ण भट्ट भारतेंदु युग के बेटे सर्वश्रेष्ठ निबंधकार माने जाते हैं जी।
निबंध संग्रह साहित्य नवनीत के लेखक हैं प्रताप नारायण मिश्र, अंबिका दत्त व्यास, बालकृष्ण भट्ट, काशीनाथ खत्री। तो प्यारे बच्चों, इस निबंध के रचनाकार अंबिका दत्त व्यास हैं, बी ऑप्शन भाई। बढ़ते हैं आगे। बनारसी दास चतुर्वेदी का पहला रेखा चित्र निम्न में से कौन सा है? अर्ध कथानक, औरंगजेब, पद्म पराग, बोलती प्रतिमाएं। ध्यान रहे भी, पूछा है यहाँ आपसे पहला रेखा चित्र, आत्मकथा नहीं पूछा तो बेटा औरंगजेब है इनका पहला रेखा चित्र। प्यारे बच्चों, कभी हाँ आत्मकथा होती इसकी अर्ध कथानक, आत्मकथा नहीं पूछा। निम्न में से कौन सा संस्मरण रामवृक्ष बेनीपुरी जी का नहीं है? ये रचनाकार आपके एनसीईआरटी में है, तो ध्यान से करना बेटे। जंजीर और दीवारें, जिंदगी मुस्कुराई, अतीत के गर्त से सर्जन के सेतु। प्यारे बच्चों, कौन सी रचना आपकी नहीं है रामवृक्ष बेनीपुरी की? जंजीर और दीवारें भाई। ए सुदामा और नागरीदास का जीवन चरित्र किसने लिखा? राधा कृष्ण दास ने, भारतेंदु ने, प्रताप नारायण मिश्र ने या बाल मुकुंद गुप्त ने? तो बेटा सुदामा जी का और नागरी दास का जो लिखा है वो लिखा आपका भारतेंदु जी ने बेटे। हाँ जी, इसका हो जाएगा बी फोर भारतेंदु जी। तूफानों के बीच किसकी रचना है? काफी प्रसिद्ध है भाई। आगे नागार्जुन, शिवदान सिंह चौहान, रांगे राघव। तूफानों के बीच फंस गए थे भाई राघव, डी रांगे राघव भाई। बढ़ते हैं आगे। कवि वचन सुधा पत्रिका का आरंभ में, कवि वचन सुधा पत्रिका आरंभ में पाक्षिक थी, यह पत्रिका साप्ताहिक कब बनी? प्यारे बच्चों, एक जून अठारह सौ तिहत्तर, एक सितंबर अठारह सौ तिहत्तर, एक दिसंबर अठारह सौ तिहत्तर, एक जनवरी अठारह सौ तिहत्तर। तो बेटा एक सितंबर अठारह सौ तिहत्तर कवि वचन सुधा जी, नौ सितंबर को जन्म है भारतेंदु जी का, तो एक सितंबर याद रखना इस चीज को। हाँ जी। अधैर्य का कवि किस साहित्यकार को कहा जाता है? रचनाएं भी इसकी एनसीईआरटी में इलेवन। अधैर्य का कवि बेटे कैलाश सक्सेना, पांडे बेचन शर्मा, रामधारी सिंह दिनकर, उपेंद्र नाथ अश्क। अधैर्य का कवि बेटा दिनकर को कहा जाता है। बिहार में पैदा हुए, उन्नीस सौ आठ में पैदा हुए, मुंगेर। हाँ जी, किसान के घर पैदा हुआ था ये कवि। आचार्य नरेंद्र देव को कौन सी रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? बुद्ध धर्म दर्शन, किसानों का सवाल, युद्ध और भारत, किसानों का कष्ट। तो नरेंद्र देव को किस पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? प्यारे बच्चों, बुद्ध धर्म और दर्शन भाई। ए।
अपभ्रंश का प्रथम प्रबंध काव्य है भविष्यत कहा, संदेश रासक, प्रबंध चिंतामणि, कुमारपाल चरित। तो भाई अपभ्रंश का प्रथम जो प्रबंध काव्य है वो है भविष्यत कहा भाई जी, धनपाल जी की रचना है। बढ़ते हैं आगे। कविता ज्ञान का प्राण है, उसकी शुद्ध चैतन्य आत्मा है, वह राग दीप अभिव्यक्ति है जो समस्त विज्ञान का आश्रय है। यह कथन किसका है? वर्ड्सवर्थ का, अरस्तु का, प्लेटो का, हर्बर्ट रीड का। तो प्यारे बच्चों ये कथन वर्ड्सवर्थ का है, स्वच्छंदतावादी जी साहित्यकार हैं, फॉरेनर हैं। मीराबाई के गुरु थे रामानंद, सूरदास, तुलसीदास या फिर रैदास। मीराबाई गुरु रैदास जी थे, रैदास कह लें या भी रविदास कह लें। रीति संप्रदाय के प्रवर्तक हैं आचार्य रुद्रट, आचार्य वामन, आचार्य कुंतक, आचार्य भामह। तो बेटा रीति संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य वामन हैं। बी भाई। बढ़ते बेटा आगे इकसठवां क्वेश्चन देखिए फटाफट। अरे आज क्या है, नीचे रह गया क्या? शब्दार्थों सहित काव्यम कथन किसका है जी? शब्दार्थों सहित कथन किसका है बेटा? ऑप्शन ए, बी, सी और डी, चार ऑप्शन है बेटा आपके सामने जी। भामह का, दंडी का, वामन का, मम्मट का। तो बेटे ये भामह का है, जब इसने काव्य की परिभाषा दी थी अपने ग्रंथ काव्य अलंकार में। निम्न में से कौन सम्मिलित नहीं है? शब्दार्थो काव्यम रुद्रट, शब्दार्थ शरीर ताव काव्यम आनंदवर्धनम, वाक्य रसात्मक काव्यम भामह, इनमें से कोई नहीं। तो बेटे ये कथन है वाक्यम रसात्मकम काव्यम विश्वनाथ जी का, सी नहीं है भाई। बढ़ते हैं आगे। अंतःकरण की वृत्तियों की चित्र का नाम ही कविता है, किसने कहा? मैथिली शरणगुप्त ने, महावीर प्रसाद ने, या हजारी प्रसाद ने, या फिर रामचंद्र शुक्ल ने? बेटे ये महावीर प्रसाद जी का है, अंतःकरण की वृत्तियों के चित्र का नाम ही काव्य है। बी कविता भाव और संवेगों की उद-, उत्पत्ति करती है, उद्दीप्त करती है और तर्क एवं विचार शून्य को प्रोत्साहन देती है, ये कथन है प्लेटो का, अरस्तु का, करेचो, क्रोचे का या फिर लोजाइंस का। प्यारे बच्चों ये कथन है प्लेटो का भी। ए निम्नलिखित में से कौन सा नाम खड़ी बोली का है? हिंदुस्तानी, कोरबी, नागरी, सर हिंदी, उपयुक्त सभी। बेटे खड़ी बोली का जो दूसरा नाम है वो कोरबी है, क्योंकि कुरु प्रदेश में बोली जाती थी। बी निम्नलिखित में हिंदी की ओकार बाहुल्य बोलियां कौन सी है? ब्रजभाषा, कोरबी, बुंदेली, कन्नौजी। तो बेटा ब्रजभाषा ओकार बाहुल्य बोली है। ए भाई छियासठ के लिए आपका तो ओकार जी। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, आगे बढ़िए। निम्न में से हिंदी की आकार बहुल्य बोलियां हैं, ए कोरबी, बी हरियाणवी, सी दक्षिणी, डी मे, मेवाती। तो बेटा मेवाती है ये आपकी आकार बहुल्य जी। सामाजिक ज्ञान का व्यवसाय ही पत्रकारिता है, कथन किसका है? आचार्य शुक्ल का, बालकृष्ण भट्ट का, भारतेंदु जी का या सी जी आर मूलर। तो बेटे ये कथन आपका सी जी आर मूलर का है पत्रिका के बारे में। गीत में समाचार के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता, सॉरी गीता में समाचार के लिए, ये भी आपकी अभिव्यक्ति से क्वेश्चन आएगा। गीता में जो समाचार है इससे पहला भी अभिव्यक्ति का ही था जी, सी जी मूलर का आते ही आपके जी डेफिनेट उन्होंने मेंशन कर रखा के विश्वास पीजीटी में। तो गीता में समाचार के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है बेटे? ऑप्शन ए है पांचवा वेद, ऑप्शन बी है शुभ दृष्टि, ऑप्शन सी है न्याय और ऑप्शन डी है शब्द दृष्टि। तो प्यारे बच्चों गीता में इसके लिए प्रयोग किया गया है, क्वेश्चन नंबर है उनहत्तर बेटे, पांचवा वेद, शुभ दृष्टि, न्याय दृष्टि, शब्द दृष्टि। तो बेटे शुभ दृष्टि कहा गया है भी गीता में आपके पत्रकारिता को भी। कौन सा तत्व समाचार का नहीं है? पाठक वर्ग पर भाव, टकराव, शिक्षित भाई। प्यारे बच्चों समाचार का जो तत्व है वो आपका नहीं है डी, क्योंकि ये पढ़ ये शिक्षा का तत्व है, ये सारे के सारे समाचार पत्र से संबंध रखते हैं। यथार्थ में संधि होगी, यथार्थ में संधि होगी ए यथ जमा अर्थ, बी यदि यार ये ये कहां से आ गई जी, ये नहीं है भाई, ये पता नहीं, ये ऑप्शन की जगह है। यथा जमा अर्थ और बेटे यथा जमा अर्थ, यथ जमा अर्थ। तो बेटे यथार्थ में जो संधि विच्छेद होगा प्यारे बच्चों वो होगा आपका बी, यथा जमा अर्थ, आ के आगे ए आ गया जी, तो यथार्थ बी भी यथ नहीं होता यथा होता है बेटे। दिनों दिन में कौन सा समास है? आएगा भी दिनों दिन बेटे जी, कर्मधारी है, द्वंद्व, बहुव्रीहि, अव्ययीभाव बेटे पुनरुक्त शब्द का प्रयोग हुआ है, अब ये भाव समास है, रातों रात हो, दिनों दिन हो, बातों बात हो। डी भाई। बढ़ते हैं आगे। कौन सी ध्वनि महाप्राण और सघोष है? तो बेटा चौथा होता है महाप्राण और सघोष, ऑप्शन ए पर है ग, ऑप्शन बी पर है ब, ऑप्शन सी पर है थ, तो बेटे ऑप्शन डी पर है जय। तो चौथा बेटे आपका जी बताएं आप, आता होगा अच्छे से ये तो डी झा, तो बेटा ये चौथा है, त थ दूसरा है जी। चौथा जो होता है प्रत्येक वर्ग का वो महाप्राण भी होता है और बेटे सघोष भी होता है। बढ़ते बेटे चौहत्तरवें क्वेश्चन की तरफ। कौन सा शब्द कौन सा शब्द समूहवाचक संज्ञा नहीं है? वर्ग, समिति, गाय, आयोग। तो बेटे ये समूहवाचक नहीं है, सी भाई, और सारे के सारे समूहवाचक हैं। बढ़िया आगे, कौन सा विशेषण स्थानात्मक नहीं है? जयपुरी, जहरीला, बिहारी, मद्रासी। तो बेटे ये आपका जहरीला जो है वो स्थान का बोध नहीं करा रहा, विशेषता नहीं बता रहा स्थान की। कौन सी प्रेरणार्थक क्रिया है? कटवाना, पढ़ना, चलना, जानना। कटवाना भी जब किसी और से क्रिया करवाई जाती है प्रेरणार्थक क्रिया होती बेटे। किस शब्द में गैर उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ? गैर बेटे उर्दू का उपसर्ग है, गैर हाजिर, गैर कानूनी, गैर मुल्क, गैरिज। तो बेटे ये है आपका गैरिज में नहीं हुआ अभी। बढ़ते हैं आगे, किस शब्द में या प्रत्यय का प्रयोग नहीं हुआ? बूंदिया, मियाँ, पुलिया या फिर खटिया। तो मियाँ में नहीं हुआ भाई, मियाँ में बी। आगे बढ़ते हैं जी, कौन सा शब्द देशज है? अजब, असर, अंटा, अक्कल। क्लियर दिख रहा है अभी कौन सा शब्द है यहाँ पर आपका देशज, अंटा। उसने अंटा मार लिया, नशेड़ी जो होते जो नशा करते हैं। माताजी सी है बेटा, माताजी हलवा बनाने रसोई घर में गई, इस वाक्य में कारक है कर्ता कर्म अधिकरण, अधिकरण कर्ता कर्म। तो बेटा इसमें देखिएगा माताजी तो है कर्ता कारक, हलवा है कर्म कारक और रसोई घर में गई अधिकरण कारक। तो बेटा ए ऑप्शन बिल्कुल ठीक हो जाएगा आपका। कौन सा प्रशंसा बोधक विस्मयादि अव्यय है? अरे उफ, शाबाश, छी छी। अरे अरे बेटे, अरे हैरानी का है, उफ जी ये भी हैरानी का, शाबाश प्रशंसा और छी छी नफरत का या घृणा का। तो बेटे सी फोर करेक्ट है। देवर का तत्सम रूप है द्वितीय वर, बी देव, सी दीवर, डी देववर। तो बेटा सी है दवीवर बोलते हैं बेटे देवर को। हय हिय ये सुरुत संभिन्नार्थी है, बताना है हय और हिय का क्या मतलब है। नफरत, बर्फ, घोड़ा, हृदय, नई टीम, हृदय और घोड़ा। तो बेटा हिय का मतलब होता है हृदय और हय का मतलब होता है घोड़ा। बी फोर बेस्ट भाई। बढ़ते हैं आगे, बाएं हाथ का खेल, प्रांगत किसी बात को गंभीरता से न लेना, बहुत आसान कार्य, घनिष्ठ होना मुहावरा बेटे, तो बहुत आसान कार्य आएगा इसके लिए बाएं हाथ का खेल भाई। बढ़ते हैं प्यारे बच्चों आगे, नेकी कर दरिया में डाल, लोकोक्ति का मीनिंग है स्वार्थी पर किया गया परमार्थ व्यर्थ है, दूसरों पर उपकार करने के बदले कृतज्ञता ही मिलती है। किसी पर उपकार करके भूल जाना चाहिए, उपकार करने के लिए त्याग करना पड़ता है भाई। तो प्यारे बच्चों ये डबल बी है तो यहाँ सी ठीक है, किसी पर उपकार करके भूल जाना चाहिए भाई। बढ़ते हैं आगे। दुहिता का पर्यायवाची शब्द है तन्य, गृहिणी, पुत्री, भार्या। तो बेटे दुहिता होती है पुत्री, सी है बेटा इसका पर्यायवाची शब्द। कनिष्ठ का विलोम शब्द है बेटे, कनिष्ठ का विलोम शब्द है। आईएमपी बहुत ज्यादा बार पूछा जाता है और अक्सर बच्चे इसको गलत करते हैं। कनिष्ठ का वरिष्ठ, अग्रज, लघु, ज्येष्ठ। कनिष्ठ का होगा बेटे वरिष्ठ। देखिएगा कनिष्ठ होता है जूनियर, कनिष्ठ होता है जूनियर और वरिष्ठ होता है सीनियर। तो प्यारे बच्चों कनिष्ठ का वरिष्ठ होता है। हाँ जी। कोई कुछ कौन से सर्वनाम है? कोई और कुछ बेटे संबंधवाचक, पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, इनमें से कोई नहीं। तो कोई और कुछ बेटा डी आ जाएगा क्योंकि ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। बढ़ते हैं आगे। जगदीप धनखड़ जी भारत के उपराष्ट्रपति बने, वाक्य में काल है। बेटे क्रिया पूरी हो चुकी है तो जहां पर क्रिया पूरी हो जाती है वहां पर प्यारे बच्चों भूतकाल होता है जी। सामान्य वर्तमान नहीं, भविष्यत नहीं, आसन भूत या सामान्य भूत। बेटा डी पता नहीं कब बने, तो बेटा डी पता नहीं चले, क्रिया का होना भूतकाल में पाया जाए लेकिन ये नहीं पता चले कब हुई, भूतकाल होगा सामान्य बेटे वहां पर। आज भूत बारिश हुई, रचना के आधार पर वाक्य का भेद है। साधारण वाक्य, संयुक्त वाक्य, उपवाक्य, मिश्र वाक्य। बेटे साधारण वाक्य प्यारे बच्चों जी, आज बहुत बारिश हुई जी, बिल्कुल भाई। बढ़ते हैं आगे। मानस मंथन ब्रेनस्टॉर्मिंग का अर्थ है विषय से संबंधित विचारों के प्रति सजगता, कुछ मानसिक क्रियाएं करना, कुछ समझने के लिए प्रयास करना, मस्तिष्क को कुछ, मस्तिष्क को कुछ प्रकार के उद्दीपन देना। बेटे ये हो जाएगा कुछ समझने का प्रयास करना कि भी मानस में मंथन चल रहा है, कोशिश तो कर रहा है अगला। निम्नलिखित में से कौन सी अवधारणा भाषा शिक्षण के विषय में गलत है? शिक्षार्थी भाषा शिक्षण के विषय में गलत है। शिक्षार्थी वास्तविक परिस्थितियों में भाषा प्रयोग के प्रयास द्वारा भाषा अर्जित करते हैं। बी शिक्षार्थी की प्रथम भाषा सीखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। सी भाषा शिक्षण का ध्यान संप्रेषणात्मक गतिविधियों पर होना चाहिए। भाषा शिक्षण बोलने की जगह लेखन को महत्व, ये डी गलत है भाई, ये नहीं, जरूरी नहीं है ये। किसी पाठ या अवधारणा विशेष के अंत में आयोजित की जाने वाली परीक्षा कहलाती है। निदानात्मक परीक्षा, श्रेणी हेतु परीक्षा, उपलब्धि परीक्षा या फिर स्मृति परीक्षा। ये बेटा उपलब्धि की उसने कितना सीखा, उपलब्धि पाठ के अंत में जी।
बढ़ते हैं आगे। भाषा के उत्पादक कौशल है, जो भाषा के उत्पादक कौशल है, ए पठन और लेखन, बी पठन और श्रवण, सी वाचन और लेखन, डी वाचन और श्रवण। तो बेटा जिनसे हम अभिव्यक्त करते हैं वो हैं बोलकर और लिखकर। सी उत्पादक का मतलब होता है बेटे अभिव्यक्त करने वाले, सी फोर करेक्ट भाई। प्राथमिक स्तर की पाठ्य पुस्तकों में चित्रों का उद्देश्य है पाठ्य पुस्तक को आकर्षक बनाना, पाठ्य पुस्तक को रंगीन बनाना, विचार और संकल्पनाओं को समझाना। तो बेटे विचार और संकल्पनाओं को समझाना, बिल्कुल सी भाई। बढ़ते हैं बेटे आगे। हाँ जी चलिए भाई। निम्नलिखित में से कौन सा कथन भाषा कौशल के बारे में सही है? विद्यालयों को केवल पठन तथा लेखन कौशल पर ध्यान देना चाहिए क्योंकि श्रवण तथा वाचन कौशल स्वतः ही आ जाते हैं। भाषा कौशलों को श्रवण, वाचन, पठन तथा लेखन के उचित क्रम में पढ़ाना चाहिए। सभी भाषा कौशल अंत संबंधित हैं तथा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया इन्हें एकीकृत करती है। एक भाषा के नियम लक्ष्य भाषा को दिए जाने अवसरों को अधिक महत्वपूर्ण है। बेटे ये है आपका भाषा को लेखन क्रम से पढ़ाना चाहिए जी, लक्ष्य अवसरों को अधिक महत्वपूर्ण है। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर हो जाएगा आपका सी ऑप्शन भाई। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गृह कार्य के संबंध में सही है? गृह कार्य अभिभावकों को सम्मिलित करने का सर्वश्रेष्ठ तरीका है, बिल्कुल गलत है भाई। गृह कार्य पढ़ाई गई संकल्पनाओं को विस्तार तथा अभ्यास होना चाहिए, थोड़ा लग रहा है ठीक। प्रत्येक शिक्षक शिक्षार्थियों के प्रतिदिन का कुछ गृह कार्य दिया जाना चाहिए, गलत है। गृह कार्य शिक्षार्थियों को ये बेटा बी है। गृह कार्य पढ़ाई गई संकल्पनाओं का विस्तार बच्चा समझ सके, वो है बेटा इसका। भाषा शिक्षण में पाठ्य पुस्तक एकमात्र साधन है, एक महत्वपूर्ण साधन है, एक महत्वपूर्ण साधन नहीं है, ये आखिरी साधन है। एक महत्वपूर्ण साधन बेटे, महत्वपूर्ण अशुद्ध है, ठीक कर लेना। पाठ्य पुस्तक का स्थान भाषा शिक्षण में महत्वपूर्ण है बेटे, एकमात्र नहीं है। निन्यानवेवां क्वेश्चन बेटे, वाचन कौशल को विकसित करने का एक महत्वपूर्ण पहलू है स्पष्ट तथा शुद्ध उच्चारण का प्रयोग, वाणी को मीठा तथा सुरीला बनाना, संदर्भ तथा स्थिति को ध्यान में रखते हुए बोलना, उतार चढ़ाव लय के साथ। सी हो जाएगा बेटे, जैसी कंडीशन है वहां पर वैसे ही बोलना, सी भाई उसमें सारी चीजें शामिल हो जाएंगी। भाई लास्ट है, डायरी लेखन शिक्षार्थी की सहायता करता है अपने अधिगम पर चिंतन करने में, अपने साथियों के अधिगम, अपने उच्चारण का आकलन, अपने श्रवण वाचनों, तो बेटे अपने अधिगम पर चिंतन करने का अवसर देता है। तो प्यारे बच्चों थोड़ा है ना, मैं जब ये पेपर सोल्व कराता हूँ Test Series तो मेरा फेस नहीं दिखता, तो उसके लिए प्लीज़ इतना फील ना करें, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा मैं Test Series आपको प्रैक्टिस करवाना चाहता हूँ, इसलिए बगैर आवाज़ तो सुनाई देती अच्छे से। तो बेटे आप ऐसे देखते रहिए, एक नए सेशन के साथ फिर जल्दी से हाजिर हूँ। Thank you.